Chhath Puja के लिए सजने लगी दिल्ली। जी हाँ, इस वक्त मैं आरटीओ पे हूँ। मैं आपको बता दूं कि यहाँ सबसे ज़्यादा छठ व्रती यहीं आते हैं व्रत करने और यहीं आते हैं वो जल में खड़े होने के लिए। तो इस वक्त जो सबसे खूबसूरत जगह है, यानी जगह इसलिए मैं कहूँ कि इसको जो परमानेंट सॉल्यूशन स्ट्रक्चर के तौर पे पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित ने बनाई थी, तो उसको अब मैं आपको दिखा दूं कि ये जो तलैया की तरह जो बनाए गए हैं स्विमिंग पूल नहीं है, बल्कि ये सिर्फ छठ घाट हैं और ये छठ घाट सिर्फ छठ घाट के छठ पूजा के मौके पे ही इसको ओपन किया जाता है और पानी की व्यवस्था की जा रही है। जैसा आप देख रहे होंगे पानी चला दी गई है। ये सरकारी व्यवस्था है और सरकारी व्यवस्था इस व्यवस्था के साथ साथ क्योंकि इसमें छठ पूजा समिति दिल्ली प्रदेश जो है उनकी पूरी कमेटी बनी हुई है, वो कमेटी जो है इसको ऑर्गेनाइज करती है। अब राजनीतिक दलों की अपनी जगह छोड़िए, क्योंकि दिल्ली में तकरीबन 30 से 40 लाख पूर्वांचल वासी हैं जिनके वोट पे हर राजनीतिक दल की रोटियां सेकी जाती हैं, वो अपनी जगह अपनी जगह है। सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन बात यह है कि इतने पूर्वांचलवासी जो हैं एक साथ पूरे दिल्ली में खड़े होते हैं और उनके घर के जो भी व्रती हैं वो पानी में जल में खड़े होते हैं। उनकी सिर्फ एक ही, उनके लिए सिर्फ एक ही आस्था है कि सूर्य भगवान उन पे आशीर्वाद बरसाए रहें, सूर्य भगवान उनके बच्चे बच्चे को, परिवार को और उनके तमाम सारे सहयोगों को भी, उनके ऊपर भी आशीर्वाद दे। तो मैं आपको बताऊं कि इस, इनके आशीर्वाद से ही दिल्ली चल रही है। इसलिए कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा वर्कर्स जो हैं वो भी पूर्वांचल वाले हैं, सबसे ज़्यादा इंटेलेक्चुअल जो हैं वो भी पूर्वांचल वाले हैं। तो तमाम सारे ऐसे सेगमेंट जो हैं पूर्वांचल वाले हैं। तो आज व्रत जो है वो एक महाव्रत के तौर पे दिल्ली और दिल्ली के आसपास में देखने को मिल जाती है। पूरे विश्व में आप जगह जगह देखते हैं, लेकिन हम सिर्फ दिल्ली की बात इसलिए कर रहे हैं कि दिल्ली कैसे सजी है उसकी हम बात करते हैं, क्योंकि दिल्ली में आप रहते हैं या दिल्ली के आसपास कहीं भी रहते हैं तो देखना चाहते हैं कि वाकई में दिल्ली में जो सरकारें कर रही है वो काफ़ी है या दिल्ली में जो सरकारें कर रही है सिर्फ राजनीति हो रही है। राजनीति अपनी जगह हो रही है लेकिन काम भी हो रहा है। और मैं वो आपको वही दिखा दूं कि छठ पूजा समिति ने जो व्यवस्था की है उसको आप देखिए कि यहाँ साफ सफाई हो चुकी है। पानी भी पहली बार इसको डाला जाता है, फिर से यहाँ से को पानी से बाहर निकाल दिया जाता है, क्योंकि पानी जब खड़े हों तो पानी में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा नहीं, यानी बदबू नहीं होनी चाहिए। मेरे दाहिने हाथ में आप देख रहे हैं ये यमुना नदी बह रही है। यमुना नदी के जो जलस्तर हैं उसको आप जानते ही हैं कि बहुत इसमें गंदगी, बहुत बदबू और तमाम सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि इसमें आप यहाँ खड़े हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा गंदी गंदा पानी इसमें बहता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, बल्कि पानी भी है, गंदगी है, लेकिन वो जो पहले बहुत ज़्यादा गंदगी हुआ करती थी उसमें कमी आई है बहुत। क्योंकि हम लोग जब भी यहाँ रिपोर्टिंग के दौरान आते थे तो यहाँ खड़े होना मुश्किल होता था, लेकिन आज क्योंकि व्रत के कल से नहाई खाई की प्रक्रिया जो वो शुरू हो जाएगी और कल से ही व्रत की जो कार्यक्रम है वो होने शुरू हो जाएंगे। कर रहे हैं।
देखिए, इस पर व्यवस्था जो है हम लोग हमेशा की तरह जो है बीस पच्चीस दिन से यहाँ पर लगे हुए हैं। पूरा छठ समिति के सारे सब पदाधिकारीगण लगे हुए हैं और इसको जो है अपना अपने घाट को यहाँ पर बहुत गंदगी थी। ये जितना भी आप सामने देख रहे हैं सब इसी में से कृत्रिम घाट में से ही मलबा उठाकर उधर किया गया है।
डाले हाँ।
और जितने भी रंगाई पुताई का काम जो है बीस पच्चीस दिन से हम लोग करा रहे हैं, जिससे कि हमारे छठ व्रती को असुविधा ना हो, इसलिए हम लोगों ने
अच्छा। ना हो। अच्छा यहाँ कितने व्रती जो है यहाँ खड़े हो सकते हैं पानी में?
यहाँ पर कम से कम जो है देखिए हम लोग अंदाज़ा कम से कम जो है हज़ार आदमी तो खड़े हो जाएंगे एक बार में।
खड़ा हो लेकिन यहाँ पूरे यमुना में लगभग कम से कम एक से डेढ़ लाख है ना?
हाँ जी, एक बार। हाँ जी, इतने आदमी तो एक डेढ़ लाख तो आदमी कितना भी मना करते भी आएंगे, मना हम लोग नहीं करते, इसलिए हम लोग इसका मैनेजमेंट करते हैं कि इसको जो जो व्रतधारी वहाँ हैं उनको अर्घ दिलाकर बाहर कर देते हैं, फिर दूसरे आदमी आप अर्घ करते हैं, बारी बार कर, क्योंकि अभी कराते हैं, कराना पड़ता है।
तो मना कैसे कर पाते हैं? कर ही कर ही नहीं पाते उसको ना? हाँ। अच्छा बारी बारी अपना करते रहे हाँ। तो आज यहाँ शुरुआत हुई है, आज से पानी भी, पानी का बहाव बहुत तेज़ कर दिया गया ताकि साफ पानी जो है वो बाहर निकले और कल यानी परसों शाम तक यहाँ स्वच्छ जल मिले और व्रती जो हैं लाखों की संख्या में व्रती पूरे दिल्ली में अपने घरों से बाहर निकलेंगे और आसपास में सिर्फ 1100 घाट ही नहीं बल्कि तकरीबन 3000 से ज़्यादा घाट जो हैं अलग अलग छोटे छोटे कस्बे में, छोटे छोटे ब्लॉक में, आर आर डब्ल्यू ए से लेकर पार्क पार्क से लेकर तमाम सारे स्विमिंग पूल्स में, ऐसी तमाम जगहों पे, क्योंकि इस आस्था के महापर्व में इससे इतने बड़े लेवल पे यूँ कहिए कि जो त्यौहार करने वाले या छठ व्रती जो हैं वो शामिल होते हैं और उनके साथ जो आशीर्वाद प्राप्त करने वाले जो होते हैं वो भी इसमें शामिल होते हैं। तो ये एक बहुत महा पर्व है और इतने बड़े लेवल पे जब कोई भी कार्यक्रम आयोजित की जाती है तो उसमें व्यवस्थाओं की बात होती है। तो शुरुआत में अपनी राजनीति अपनी जगह है, लेकिन हम इस व्यवस्था को देख सकते कह सकते हैं कि दिल्ली में फ़िलहाल बहुत अच्छी व्यवस्था हो रही है। यानी सूर्य भगवान की सिर्फ कृपा इस पे आसपास बनी रही, क्योंकि प्रदूषण सबसे बड़ी समस्या है। और इस महापर्व की सबसे बड़ी खासियत यही है, इसमें सिर्फ महिलाएं ही अर्घ देने के लिए व्रती पुरुष भी होते हैं लेकिन हाथ नहीं उठाते, यानी वो अर्घ जो है वो सीधे सीधे सूर्यदेव को सूर्यदेव को नहीं दे सकते। महिलाओं का सशक्तिकरण की हम बात करते हैं तो ये पर्व सबसे बड़ा पर्व है जिसमें सिर्फ महिलाओं को ही ये अधिकार दिया गया कि वो छठ के जो डाला है वो हाथ उठा के सीधे सीधे भगवान सूर्य को अर्घ दे सकती हैं। तो महिला सशक्तिकरण की हम आपने बात की। पॉल्यूशन की बात मैं इसलिए कर दूं कि दिल्ली सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में पॉल्यूटेड माना जाता है। पॉल्यूशन के लिए जब इसमें से जो जो भी सामान होते हैं, जो भी जो प्रसाद चढ़ाए जाते हैं उसमें चाहे हल्दी हो, चाहे अदरक हो, चाहे तमाम सारी चीज़ें, उसमें डंठल के साथ ही दिए जाते हैं। और डंठल के बारे में ये कहा जाता है कि जल में जब उसको आप तोड़ के फेंकते हैं तो वो पानी को शुद्ध करेगा, यानी पर्यावरण को भी शुद्ध करेगा। तो यानी पर्यावरण को सबसे बेहतर स्थिति में बनाने के लिए इससे बड़ा आ, कोई महापर्व अभी तक नहीं बना है, ऐसा माना जाता है। और इसलिए इस महापर्व में हम आप शामिल होंगे, ऐसी इसी उम्मीद के साथ हम आपको यहीं छोड़ते हैं और फिर आपको बताएंगे कि अब इसके बाद और क्या-क्या हुआ है और दिल्ली सरकार ने क्या-क्या किया है, स्थानीय लोगों ने क्या-क्या किया है। कैमरामैन Kharak Singh के साथ मैं Suman Kumar, TV nine Bharatvarsh digital के लिए।